Namaskar Doston, चुनाव की तारीखें जैसे जैसे नजदीक आ रही हैं वैसे वैसे बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। अभी बिहार में पशुपति पारस अलग हुए एनडीए से और अब बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड में उठापटक मच गई है। बिहार में बीजेपी ने सीट शेयरिंग तो कर ली, तेरह सीटें खुद और एक सीट पर सुदेश महतो की पार्टी आजसू। सुदेश महतो की पार्टी को गिरिडीह की सीट दी गई है। लेकिन इस बीच Congress ने बीजेपी में बड़ी सेंधमारी कर दी है और झारखंड में यह बीजेपी के लिए बड़ा झटका है। रामटहल चौधरी पांच बार रांची सीट के सांसद, उन्नीस सौ इक्यानवे, छियानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे और 2014, पांच बार रामटहल चौधरी बीजेपी के सांसद रहे और अब वो बीजेपी को छोड़कर Congress में शामिल हो गए हैं। अब माना जा रहा है कि Congress उनको रांची से लोकसभा का चुनाव लड़ा सकती है। Congress में शामिल होते वक्त रामटहल चौधरी ने कहा कि मुझसे बीजेपी में यह कहा जा रहा था कि आप इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे, ये लिखकर दीजिए। क्या कुछ कहा रामटहल चौधरी ने, पहले वो सुन लीजिए, फिर इस खबर पर आगे बात करते हैं।
मैं आज Congress में उनकी नीतियों से प्रभावित होकर और हमने जैसा बताया गया पांच बार सांसद रहे और बिना सोचे समझे चुनाव के एक दो महीना पहले मुझसे कहा गया कि आप लिख के दो कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। हम कहा ये तो तानाशाही है, आपको कहना था तो पहले बात करना चाहिए था।
रामटहल चौधरी को Congress में शामिल कराते वक्त Congress के प्रवक्ता पवन खेड़ा ने कहा कि हमको हर दो चार दिन में उस खेमे के लोगों की, यानी कि बीजेपी के लोगों की नींद उड़ानी है, नींद हराम करनी है, इसलिए ऐसी ज्वाइनिंग्स होती रहेंगी। पवन खेड़ा की भी बात सुन लीजिए।
कि आपको उस दिन वादा किया था कि हर दो चार दिन में कुछ लोगों की नींद हराम करनी है, उसी वादे को आगे बढ़ाते हुए आज एक वरिष्ठ नेता, भाजपा के पूर्व सांसद, पांच बार के सांसद, तीन बार के विधायक श्री रामटहल चौधरी जी, दो बार के विधायक रहे हुए हैं और पांच टर्म्स के सांसद रहे हुए हैं। रामटहल चौधरी जी का हम स्वागत करेंगे।
दोस्तों, रामटहल चौधरी झारखंड में बीजेपी का बड़ा नाम है। रामटहल चौधरी पांच बार के सांसद हैं और उनका Congress में जाना, पांच बार के सांसद का बीजेपी को अलविदा कह देना, और वो भी उस, उस सीट के सांसद जो राज्य की राजधानी है यानी रांची, उस सीट के पांच बार के सांसद का Congress में जाना झारखंड में बीजेपी के लिए अच्छी खबर नहीं है।
झारखंड में ही हेमंत सोरेन, जो हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री थे और जिस तरीके से हेमंत सोरेन को इस्तीफा देना पड़ा, फिर उनको जेल जाना पड़ा, वो जो घटनाक्रम पूरा झारखंड में चला, उससे झारखंड के आदिवासी वोटर्स में पहले से ही नाराजगी थी और अब रामटहल चौधरी का Congress में जाना बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है। दोस्तों, झारखंड में 14 सीटें हैं लोकसभा की और बिहार में 40 सीटें हैं और दोनों ही राज्य बीजेपी के लिए या यूं कह ले कि एनडीए के लिए डामाडोल वाली स्थिति में हैं। पहले बिहार में गठबंधन में टूटन हुई और अब झारखंड में एक बड़े नेता Congress में आ गए। इससे पहले इससे पहले भी Congress के मांडू सीट के जो सिटिंग विधायक थे, सिटिंग विधायक, वो भी बीजेपी को छोड़कर Congress में शामिल हो गए। यानी झारखंड में एक के बाद एक बैक टू बैक झटके बीजेपी को लगते जा रहे हैं। यानी रामटहल चौधरी का Congress के खेमे में जाना अब वहां के जो मौजूदा सांसद हैं संजय सेठ, उनकी भी मुश्किलें बढ़ाएगा। 2014 में रामटहल चौधरी इस सीट से सांसद बने, लेकिन 2019 में बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया था और संजय सेठ को अपना टिकट दिया था। उस चुनाव में रामटहल चौधरी निर्दलीय चुनाव लड़ गए थे। हालांकि बीजेपी के प्रत्याशी को कोई बहुत ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इस बार रामटहल चौधरी अगर Congress से चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि झारखंड में गठबंधन है और अगर Congress से चुनाव लड़ते हैं, पांच बार के सांसद हैं, अनुभव है, लोगों के बीच में नाम है, तो बीजेपी की मुश्किलें जरूर बढ़ाएंगे।